एक्स्क्यूज मी, थैंक्यू सुनीता I'm sorry सुनीता अगर ओफिस से छुट्टी मिलती तो मैं तुम्हारे साथ जरूर आता पर क्या करूं लेकिन तुम अपना ख्याल रखना आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिये, मैं अपना ख्याल रखूंगी वो तो मैं जानता हूँ, लेकिन पहली बार तुम ट्रेन से अकेले ट्रैवल कर रही हो तो टेंशन तो होगी न नमस्ते सुनीता जी नमस्ते क्या आप अकेले सफर कर रहे हो? जी हाँ देखिए सर, अब आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं है क्यूंकि पूरी यात्रा के दौरान, अब आपके पत्ने का खयाल उनकी सहेली रखेगी मेरी सहेली? जी हाँ, मेरी सहेली आरपीएफ के सहेयोग से, मेरी सहेली अभियान चलया जा रहा है मेरी सहेली अभियान शुरू करने का उद्देश यथ ट्रें सफर के दौरान, महिलाओं के खिलाफ होने वारे अपराद को लगाम लगाना है खास करके, अकेली सफर करने वाली महिलाए महिला आरपीएफ सफर के दौरान महिलाओं को जागरूख करेंगी और उनकी सुरक्षा में लगी रहेंगी और वक्त वक्त पे उनकी सुरक्षा का संध्यान भी लेती रहेंगी यात्रा के अंत में महिला आर्पीएफ आपकी प्रतिक्रिया के लिए आपसे संपर्क करेंगी इसके अलावा ट्रेन में सफर के दौरान अगर कोई और परेशानी हो तो रेल्वे के हेल्प लैन नंबर 139 पर संपर्क करें नमस्ते सुनिता जी उम्मीद करती हूँ आपका सफर सुखमे और सुरक्षित रहाओगा सच कहू तो पूरे सफर में मैंने अपने अपको बहुत ही सेफ फिल किया है लगाई नहीं मैं अकेली हूँ थैंक यू आप सबका बहुत धन्यवाद और हाँ मेरी सहेली का भी जनहीत में जारी